तो हमारे लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से हम virtual dj से बिना कंट्रोलर के आप डीजेइंग कर सकते हैं और लैपटॉप के कीज़ को अपने हिसाब से आप कस्टमाइज करके स्क्रैचिंग कर सकते हैं, CROSSFADE कर सकते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आई लिंक में आपको वो वीडियो मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है, आप वहाँ से भी उसको वीडियो देख सकते हो। और जैसे कि मैंने कहा था कि नेक्स्ट वीडियो rekordbox 6 के ऊपर होने वाला है, तो इस वीडियो में मैं आपको rekordbox 6 में बिना कंट्रोलर के आप लैपटॉप से किस तरह से डीजेइंग कर सकते हैं और बटन को किस तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Hello guys, welcome back to my channel mix with DJ Kevin. Video लाने में थोड़ा सा uh, मुझे डिले हो गया है, उसके पीछे थोड़ा सा एक रीज़न था, मैं वन वीक तक अपलोड नहीं कर पा रहा था वीडियो, कुछ इश्यूज थे। uh, लेकिन अब प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, अब मैं वीडियो अपलोड कर सकता हूँ। तो जैसे कि मैंने कहा था कि ये वीडियो rekordbox 6 के ऊपर होने वाला है और इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप rekordbox 6 से डीजेइंग कर सकते हैं बिना कंट्रोलर के और बटन्स को किस तरह से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो जिस तरह से हमने virtual dj में किया था उतना आप rekordbox 6 में नहीं कर पाएंगे विदाउट कंट्रोलर, लेकिन काफ़ी है आपको डीजेइंग करने के लिए और डीजेइंग स्टार्ट करने के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप बिगनर हो और अगर आप डीजेइंग में घुसना चाहते हो, अपना करियर बनाना चाहते हो, तो आप virtual DJ plus rekordbox 6 ये दो सॉफ्टवेयर यूज़ करके आप किस तरह से उसमें मिक्सिंग करते हो, किस तरह से आप उसमें प्रैक्टिस करते हो, आपका जो लेवल है कहाँ तक जाता है, आप laptop se djing करके भी आपको आइडिया आ जाएगा कि आप आगे क्या कर सकते हो, मतलब आगे बढ़ सकते हो या नहीं बढ़ सकते हो। तो ये उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा वीडियो। तो चलिए let's jump to the video.
Moving like the speed of
तो यहाँ पर हमने rekordbox 6 को ओपन कर लिया है। तो डीजेइंग शुरू करने से पहले, laptop se djing शुरू करने से पहले आपको आ, कुछ चीज़ें जानने जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि डीजेइंग करने के लिए हमको दो डेक की ज़रूरत पड़ती है। दो डेक होती है, दो डेक क्यों होती है? क्योंकि हम एक ट्रैक के बाद दूसरा ट्रैक प्ले करते हैं बिना रुके, तो नॉन स्टॉप हमें प्ले करना पड़ता है, तो उसके लिए हमको दो डेक की ज़रूरत पड़ती है। दो डेक की ज़रूरत तो पड़ती है, लेकिन उस ट्रैक को मिक्स करने के लिए हमको मिक्सर की ज़रूरत पड़ती है। तो आप कोई भी सॉफ्टवेयर ले लो, आप rekordbox ले लो, आप सेराटो ले लो या फिर आप virtual dj ले लो, सारे सॉफ्टवेयर में आपको दो डेक देखने को मिल जाते हैं और साथ में आपको मिक्सर भी देखने को मिल जाते हैं। दो से चार भी डेक होते हैं, चार से छः भी डेक होते हैं, लेकिन मैं प्रीफर करता हूँ और आप सबको भी यही कहूँगा कि आप दो डेक से ही मिक्सिंग करें, क्योंकि बेसिकली नॉर्मली सारे दो डेक से ही हम डीजेइंग करते हैं। तो जब आप rekordbox 6 ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट मोड ओपन हो गया है। आप तो उस डीजेइंग करने के लिए आप एक्सपोर्ट मोड से आप डीजेइंग नहीं कर सकते, क्योंकि rekordbox 6 जो rekordbox जो सॉफ्टवेयर था वो एक म्यूज़िक मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर था, जहाँ पर आप ट्रैक्स को एनालाइज करके आप पेन ड्राइव में एक्सपोर्ट करते थे। जब आप सीडीजेस में डालते थे तो वो आपको सारे ट्रैक के बी सब सारी चीज़ एनालाइज करके आपको वो सी में आपको वो दिखाता था। लेकिन अब rekordbox 6 फ्री है और आप परफॉर्मेंस मोड भी उसका यूज़ कर सकते हो बिना कंट्रोलर के। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, पहले virtual dj था, अब rekordbox 6 ने भी ये कर दिया है। इससे क्या होगा कि आप rekordbox 6 भी यूज़ कर पाओगे और आप उस पर आपका जो हाथ है उस पर आप बिठा सकते हो, क्योंकि आगे जाके जब आप डीजेइंग करेंगे तो आप rekordbox 6 से जब आप प्ले करेंगे तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप virtual dj भी डाउनलोड करके रखिए, rekordbox 6 भी डाउनलोड करके रखिए और दोनों प्ले कीजिए। चलो बिना टाइम वेस्ट किए हम आपको बताता हूँ डीजेइंग आपको किस तरह से करना है। तो सबसे पहले आपको एक्सपोर्ट मोड से निकल के आपको जाना है परफॉर्मेंस मोड पर। तो जैसे आप परफॉर्मेंस मोड पे जाएंगे तो आप देख सकते हो कि आपके सामने दो डेक आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये रहा हमारा डेक ए है और ये है हमारा डेक बी और ये है हमारा मिक्सर सेशन। अगर आपके सॉफ्टवेयर में आपको मिक्सर का सेक्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो सिंपली आपको ये यहाँ पर जो दिखा रहा है मिक्सर का जो आइकन दिखा रहा है उसको आपको क्लिक करना है। तो अगर आपको इस तरह से दिखा रहा है मिक्सर नहीं दिखा रहा तो आपको सिंपली यहाँ पर इसको क्लिक करके मिक्सर को यहाँ पर ओपन करना। तो जैसे कि हम सभी को पता है कि virtual dj में भी उनका खुद का डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स था, उन्होंने अपने हिसाब से की जो keyboard के कीज़ को अपने हिसाब से मैप किया था, उसी तरह से rekordbox 6 ने भी उनका डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है और उन्होंने भी कुछ बटन्स को अपने हिसाब से उसको मैप किया हुआ है। जैसे कि अगर हम डेक ए को अगर प्ले करना है तो आपको दबाना होगा जेड, और आप जब ए दबाओगे तो वो रिटर्न चला जाएगा, यानी कि जहां पर आपने ट्रैक को क्यू किया, मतलब ए से आप उसको क्यू कर सकते हो। जैसे कि मैं ट्रैक को प्ले करता हूं यहाँ पर, अब मुझे उसको यहाँ पर क्यू करना है तो मैं वापस से जेड दबाऊंगा और यहाँ पर दबाऊंगा ए और ये ट्रैक वहाँ से, ये वहाँ से क्यू हो जाएगा। तो ए और जेड है जो डेक ए के लिए है और डेक बी के लिए जो है वो है एन। एन से आप ट्रैक को प्ले कर सकते हो और उसी तरह से एन से आप उसको पॉज कर सकते हो और फिर एच दबा के आप उसको क्यू कर सकते हो। तो जब आप एच दबाओगे तो ये वहां से ट्रैक क्यू हो जाएगा। ये देखिए ट्रैक यहाँ से वो क्यू हो जाएगा। तो बेसिकली जब हम दो ट्रैक को प्ले करते हैं तो हमको उसको फेड इन फेड आउट करना होता है, मतलब एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पे जाने के लिए। तो बेसिकली जब हम कंट्रोलर्स के साथ करते हैं तो हम मिक्सर का यूज़ करके, फेडर यूज़ करके हम ट्रैक को इन और आउट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कंट्रोलर तो नहीं है तो हम laptop se djing करने वाले हैं। तो बेसिकली हम दोनों जो फेडर्स है उसको ऊपर रखेंगे और जो हम मिक्स करेंगे उसको हम क्रॉस फेडर यूज़ करके हम मिक्स करेंगे। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब आप क्रॉस फेड करेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि आपका ये डेक वन और डेक टू यहाँ पर ऑन रहना चाहिए। अगर ये ऑफ रहेगा तो आप कितना भी क्रॉस फेड कर लीजिए, ट्रैक क्रॉस फेड नहीं होगा, वॉल्यूम उसी वॉल्यूम वही वैसे ही रहेगा, वॉल्यूम भी कोई चेंज नहीं होगा, ना तो ट्रैक मिक्स होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि डेक वन और यहाँ पर डेक टू, डेक वन और डेक टू को हमको क्रॉस फेड करना है, तो ये दो बटन आपको यहाँ पर ऑन रखना है। तो चले मैं आपको यहाँ पर आ, कुछ ट्रैक मिक्स करके दिखाता हूँ। अभी फ़िलहाल तो मैं इसे आपको करके दूँ, जैसे कि मैं जेड से ट्रैक को प्ले करता हूँ। अभी हम दूसरे ट्रैक को यहाँ पर प्ले करते हैं एन दबा के। अभी सिंपली हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस फेड करेंगे ट्रैक को, ठीक है। तो सिंपली आपने देखा किस तरह से क्रॉस फेड करके मैंने यहाँ पर ट्रैक को इजीली मिक्स कर लिया। ट्रैक स्टार्टिंग में बीट मैच नहीं हो रहा तो, तो मैंने यहाँ पर उसको, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप जो सिंक बटन मैंने दबा के ट्रैक को यहाँ पर मिक्स कर लिया क्योंकि बीट मैच नहीं हो रहा था, तो मैंने उसको मिक्स किया और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर उसको क्रॉस फेड कर लिया। तो चलिए ये तो माउस से आप ट्रैक पैड से आप इसको इजीली कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह से अपने लैपटॉप से आप डीजेइंग कर सकते हो, जिस तरह से हमने virtual dj में किया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ virtual dj का वीडियो देखिए और आपको वहाँ पर आइडिया आ जाएगा किस तरह से हम मैपिंग करते हैं लैपटॉप में, जिससे कि आपको laptop se djing करने में आसानी होगी और आपको बार बार माउस या फिर ट्रैक पैड यूज़ करने की आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सिंपली अगर मुझे क्रॉस फेड करना है यहाँ पर तो मुझे माउस की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, मैं keyboard से भी उसको कर सकता हूँ। तो उसके लिए आपको उसको मैप करना होगा और मैपिंग करने के लिए आपको सिंपली सेटिंग्स में जाना होगा। जब आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको जाना होगा आपके मिक्सर सेक्शन में। जब आप मिक्सर सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे आना है और यहाँ पर नीचे आने के बाद तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर side cross fader to the left small, मतलब हल्के से, तो मैंने यहाँ पर लेफ़्ट वाला बटन को सिलेक्ट किया है। और उसी तरह से slide cross fader to right small, तो मैंने राइट वाले कर्सर को किया है, मतलब जो स्लाइडिंग होगा वो कम होगा। और उसी तरह से मैंने slide cross fader left large, मतलब डायरेक्ट जंप करेगा यहाँ से वहाँ, लेफ्ट से डायरेक्ट राइट में जाएगा, तो उसको मैंने किया है ऊपर वाला बटन, जो अपना जो लेफ्ट राइट के ऊपर वाला जो बटन है उसको किया है। और उसी तरह से लार्ज मतलब राइट में आने के लिए मैंने उसको कर्सर डाउन किया। तो इसका मतलब क्या, जब मैं ये वाली कीज़ जब मैं प्ले करूँगा, यहाँ ये वाला और ये वाले से, ये और ये वाले से हल्के से क्रॉस फेड होगा और जब मैं ये और ये वाला बटन यूज़ करूँगा तो क्रॉस फेड डायरेक्ट जंप करेगा, कट मिक्स की तरह करेगा। इस तरह से आप बटन्स यूज़ करके आपको फिर माउस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिंपली बटन दबा के आप उसको मिक्सिंग कर सकते हो। उसी तरह से सिंपली अगर आप डेक में भी जाएंगे, डेक वन में, तो यहाँ पर आपको सारे कमांड मिल जाएंगे। आपको सिर्फ यहाँ पर जाके एक बार चेक करना है कि किसका क्या कमांड है, किसमें क्या है। जैसे कि यहाँ पर प्ले पे जेड है, क्यू पे ए है। जब आपको ट्रैक के स्टार्टिंग में जाना है तो आपको शिफ्ट ए दबाना, जब आप शिफ्ट ए दबाएंगे तो स्टार्टिंग में चला जाएगा ट्रैक के। जंप फॉरवर्ड, अगर आपको फास्ट फॉरवर्ड करना है तो कमांड टी करना है और रिवर्स करना है तो कमांड are दबाना है। तो ये इस तरह से आपको ये जो सेटिंग्स है, आपको जो भी इसका मैपिंग है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सिंपली आप पिच बेंड भी कर सकते हो, अगर आप पिच बेंड भी कर सकते हो तो देखिए ई और डब्ल्यू जो है वो आप डेक वन पे ई से आप प्लस कर सकते हो, डब्ल्यू से आप माइनस कर सकते हो। तो पिच बेंडिंग भी आप यहाँ पर कर सकते हो। और अगर आपको सिंक करना है, बीट सिंक करना है तो सिंपली आपको क्यू दबाना है तो आपका ट्रैक है जो वो सिंक हो जाएगा। डेक ए का है, ठीक है, ये डेक ए का कमांड है। अगर आपको चेंज भी करना है तो आप सिंपली यहाँ पर इसको रिमूव करके या फिर चेंज करके अपने हिसाब से भी आप उसको चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि वो जो आप जो भी बटन आप डाल रहे हो वो ऑलरेडी किसी दूसरे बटन पे असाइन नहीं है, तो वो अगर ऑलरेडी असाइंड होगा तो आपको वो वाला डिलीट करना होगा और फिर आपको यहाँ पर उसको असाइन करना होगा। उसी तरह से जब आप डेक बी पे जाएंगे तो डेक बी पे भी देखिए एन और एच है, और ट्रैक के रिटर्न आने के लिए, स्टार्टिंग में आने के लिए ट्रैक के आपको शिफ्ट एच दबाना है, आगे भागने के लिए आपको कमांड पी दबाना है और रिवर्स आने के लिए आपको कमांड ओ दबाना है। उसी तरह से अगर आपको सिंक दर करना है तो आपको वाई दबाना होगा और बीट सिंक करना होगा तो आपको शिफ्ट और वाई दबाना होगा। तो क्यू और वाई, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप क्यू है, सिंक में, बीट सिंक मास्टर में यहाँ पर क्यू है और वाई है। तो क्यू और वाई दबा के आप मिक्सिंग कर सकते हो, क्यू और वाई दबा के आप बीट को मैच कर सकते हो, मतलब आपको यहाँ पर आके बटन दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए यहाँ पर हम कुछ ट्राई करके देखते हैं वापस से। जैसे कि मैंने बताया कमांड ए दबाता हूँ तो ट्रैक यहाँ पर आ गया, कमांड एच दबाता हूँ ये वाला ट्रैक यहाँ पर आ गया। तो इसको थोड़ा सा यहाँ पर लेते हैं। तो और एक चीज़ मैं यहाँ पर बता दूँ आपको, अगर बीट थोड़ा आगे पीछे भी करना है तो आप वो भी कर सकते हो। मैंने इसको ये जो दो बटन है इसको मैंने असाइन किया है यहाँ पर, ये वाला जो दो बटन दिख रहा है आपको, ये और ये, ये मैंने दो बटन असाइन किया है थोड़ा बीट्स को आगे पीछे करने के लिए। देखिए इस तरह से आप थोड़ा सा आगे और थोड़ा सा पीछे भी जा सकते हैं अगर आपको क्यू करना है। तो चलिए वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, डेक ए में जाना होगा और आपको नीचे आना है और सब बहुत नीचे आने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर है forward, half beat, one beat, two beat, four beat, eight beat. तो आप अपने हिसाब से, मैंने यहाँ पर ये वाला और ये वाला जो की है वो मैंने असाइन किया है। तो आप अपने हिसाब से आपको जो फॉरवर्ड करना है धीरे से और थोड़ा सा बैकवर्ड लेना है, हाफ बीट, मैंने हाफ बीट और फॉरवर्ड ये फुल बीट रखा है। तो इस तरह से आप इसको यूज़ करके आप बीट्स को थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हो, नहीं तो फिर अगर आपको प्रॉपरली करना है तो आप माउस यूज़ करके भी आप प्रॉपरली इसको क्यू कर सकते हो। तो चले मैं यहाँ पर आपको कुछ ट्रैक अभी मिक्स करके यहाँ पर ट्राई करते हैं हम लोग मिक्स करने का ट्रैक को। जब मैं ट्रैक को इसको मैं क्रॉसफेड कर लेता हूँ यहाँ पर, इसको यहाँ पर रख लेता हूँ जिससे आपको पता चले keyboard की क्या कीज़ मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो पहले सबसे पहले हम क्रॉसफेड को जो ट्रैक प्ले करने वाले उस तरफ हम उसको रखेंगे और ट्रैक को हम यहाँ पर प्ले करते हैं। अभी हम दूसरे ट्रैक को भी प्ले करते हैं एच एन दबा के, वाई दबा के हम उसको मैच करने की कोशिश करते हैं। वाई दबा दिया और ये मैच हो चुका है बीट। अभी इसको हम धीरे धीरे क्रॉस फेड करते हैं। आपने देख लिया कितना ईजीली हमने ट्रैक को मिक्स कर लिया, ट्रैक को क्यू कर लिया और आपने ट्रैक को मिक्स भी कर लिया। तो उसी तरह से हम ट्रैक को इफ़ेक्ट्स भी डाल सकते हैं, इफ़ेक्ट्स भी कर सकते हैं, <clears throat> keyboard से आप इफ़ेक्ट्स भी डाल सकते हैं और लूप भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर्स आप यहाँ पर keyboard से आपके कीज़ यूज़ करके आप कर सकते हो। आपको सिंपली जैसे कि मैंने कहा था, आपको सेटिंग्स में जाके, आपको keyboard में जाके आपको जो डेक वन का जो क्या सेटिंग्स है, डेक टू में क्या क्या सेटिंग्स असाइन किया हुआ है, वो आपको आपके keyboard में आपको चेक करना होगा। कि मैं मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें मुझे कमांड का ऑप्शन आता है। अगर आप विंडोज़ यूज़ करें तो आपको कंट्रोल या फिर विंडोज़ का ऑप्शन आपको यहाँ पर विंडोज़ के हिसाब से आपको वो ऑप्शंस वहाँ पर दिखाई देगा। तो आप सिंपली वो यूज़ करके आप यहाँ पर चेक करके भी आप आराम से डीजेइंग कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें आप जो कर सकते हो वो कंट्रोलर में जो आप कर सकते हो वो आराम से आपके keyboard में आप इजीली कर सकते हो। तो आप अपने हिसाब से भी उसको मैपिंग कर सकते हो और डीजेइंग कर सकते हो। तो ये बहुत ही बढ़िया है। अगर आप बिगनर हो, अगर आप डीजेइंग करना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा फीचर है ये। rekordbox हो गया, virtual dj हो गया, सराटो हो गया, ये सारे जो डीजेइंग सॉफ्टवेयर है वो सारे एक ही तरह काम करते हैं। <clears throat> आपको सभी सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि virtual dj कर रहे हो तो सिर्फ मैं virtual dj में प्ले करूँगा, आपको rekordbox6 भी करना चाहिए, आपको सराटो भी करना चाहिए। तो सारी चीज़, सारे सॉफ्टवेयर का एक हैंग ले लेना, जिससे कि आप आगे जाके आपको कोई भी कहीं भी प्ले करने का मौका मिले, अगर कोई दूसरा सॉफ्टवेयर हो तो आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि नहीं भाई मैं इसमें प्ले करता था, मेरे को इसमें प्ले नहीं जमेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको हर एक चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। तो काफ़ी सारे वीडियोस मैंने ऐसे भी बनाए हैं जिसमें आप प्लेलिस्ट, rekordbox का प्लेलिस्ट आप virtual dj में प्ले कर सकते हो, virtual dj का प्लेलिस्ट आप rekordbox में भी प्ले कर सकते हो। ये भी मैंने वीडियोस बनाए तो आप वो भी वीडियोस चेक कर सकते हो, जैसे कि आप दोनों सॉफ्टवेयर साइमल्टेनियसली आप उसको आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और स्पेशली ये वीडियो जो है वो BEGINNERS के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप बिगनर हो और आप डीजेइंग स्टार्ट करना चाहते हो और आप इन्वेस्ट करना चाहते हो किसी चीज़ में, तो मैं चाहूँगा कि आप सबसे पहले एक लैपटॉप खरीदिए, अपने MUSIC COLLECTIONS को, अ, डाउनलोड करना स्टार्ट कीजिए और लैपटॉप से आप डीजेइंग करना स्टार्ट कीजिए। तब जाके आपको पता चलेगा कि आप डीजेइंग में कितने अच्छे हो। अगर आप बहुत अच्छे जा रहे हो और आपका प्रोग्रेस बहुत अच्छा हो रहा है तो आप कंट्रोलर के लिए आगे जा सकते हो, आगे इन्वेस्ट भी कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा है BEGINNERS के लिए, या फिर जो भी सीखना चाहते हैं, डीजेइंग सीखना चाहते हैं, एक लैपटॉप में इन्वेस्ट कीजिए और उसमें प्रैक्टिस कीजिए, उसमें देखिए कि आपका परफॉर्मेंस कैसा होता है, पार्टीज़ कीजिए, तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। और एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा कि, अ, अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप वैसे भी तो कमेंट कर ही सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मैंने लिंक नीचे दे दिया है, प्लस आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो कि मैंने वहाँ पर आपको आईडी दे दिया है मेरा। आप वहाँ पर मुझे फॉलो कीजिए और वहाँ पर मुझे आप सवाल पूछ सकते हो। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उनको पता ही है कि वो मुझे, अ, इंस्टाग्राम पे, अ, फॉलो भी करते हैं और मुझे सवाल भी पूछते हैं, तो मैं उनको जवाब ज़रूर देता हूँ। कभी-कभी डिले हो जाता है लेकिन मैं जवाब ज़रूर देता हूँ। तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए और वहाँ पर आप मुझे जो चाहे आप मुझे सवाल पूछ सकते हैं। तो तब तक के लिए हम चलते हैं हमारे अगले वीडियो की तरफ।